हेलो माय लवली फ्रेंड्स, मैं हूँ रिंकू और स्वागत है आपका मेरे चैनल APNA KITCHEN में। आज मैं आपके लिए चिकन पुलाव की एक बहुत ही डिलीशियस रेसिपी लेकर आई हूँ जो आप सभी को बहुत पसंद आएगा। इसके लिए मैंने यहाँ पे 400 ग्राम चिकन लिया है। चिकन को मैंने अच्छे से क्लीन एंड वॉश कर लिया है। इसमें मैंने विथ बोन चिकन का यूज किया है। आप चाहें तो बोनलेस चिकन भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। चिकन को हम एक मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसमें डाल देंगे आधा चम्मच नमक या फिर चिकन के हिसाब से नमक, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक नींबू का रस इसमें ऐड कर देंगे और दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें नींबू का रस डालने से चिकन हमारा बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट टेंडर जूसी बनकर तैयार होता है और इसमें एक बहुत ही बढ़िया चटपटा सा फ्लेवर आ जाता है। अगर आपके पास नींबू ना हो, मतलब कभी-कभी घर में नींबू नहीं होता है ना, तो आप इसमें दो बड़ा चम्मच दही का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सभी चीज़ों को अच्छे से मिला दिया है। अब हम इसे ढक करके 20 से 25 मिनट साइड में रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। तो जब तक चिकन मैरिनेट हो रहा है तब तक हम चावलों को भी अच्छे से धो लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो कप चावल लिया है। वजन में चावल 300 ग्राम है, तो 400 ग्राम चिकन के लिए मैंने 300 ग्राम चावल का यूज किया है। मैंने लंबे दाने वाली बासमती राइस का यूज किया है। आप कोई भी चावल ले सकते हैं, लेकिन चावल पुराना होना चाहिए। जितना पुराना चावल रहेगा उतना ही बढ़िया खिला खिला एकदम पुलाव बनकर तैयार होगा। चावलों को हम हल्के हाथों से ऐसे रब करते हुए क्लीन कर लेंगे। इसे ज़्यादा ज़ोर से नहीं रगड़िएगा, नहीं तो चावल टूट जाएंगे। तो चावलों को मैंने अच्छे से तीन से चार बार पानी से धो लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे पानी में भिगा करके 20 से 25 मिनट तक साइड में रख देंगे। उसके बाद इसको छान करके इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए ऑलमोस्ट हमारी सारी तैयारियां हो गई है। अब हम चलते हैं कुकिंग के प्रोसेस में। अब गैस पर चढ़ा दीजिए भारी तली का वो बर्तन जिसमें आप पुलाव बनाना चाहते हो। तो मैंने यहाँ पे भारी तली का कढ़ाई का यूज किया है। इसमें डाल देंगे तीन बड़ा चम्मच तेल। तेल गर्म होने पर इसमें डाल देंगे आधा चम्मच सौंफ। सौंफ इसमें बहुत ही बढ़िया टेस्ट और फ्लेवर लेकर आता है। आधा चम्मच जीरा, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, तीन छोटी इलायची या हरी इलायची, तीन लौंग। अब इन खड़े मसालों को पहले हल्के से फ्राई कर लेंगे। जैसे ही खड़े मसाले हल्के से फ्राई हो जाएंगे फिर इसमें डाल देंगे तीन मीडियम साइज का स्लाइस किया हुआ प्याज। गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम टू हाई रखेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर प्याज को तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि प्याज का कलर बढ़िया से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो मैंने यहाँ पे सिर्फ तेल का यूज किया है, लेकिन आप चाहें तो तेल और घी दोनों का इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मैंने इसमें घी का इस्तेमाल नहीं किया है क्योंकि ज़्यादातर पुलाव में तेल और घी का ही इस्तेमाल होता है, लेकिन आप चाहें तो इसमें घी भी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, प्याज हमारा बढ़िया से फ्राई हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे तेज़पत्ता। तो मैंने एक तेज़पत्ता को इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है। तीन से चार हरी मिर्च को स्लाइस करके ऐड कर देंगे। तो तेज़पत्ता हम पहले ही तेल में नहीं डालेंगे, नहीं तो तेज़पत्ता जल जाएगा और जो तेज़पत्ता का खुशबू होता है वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। तो तेज़पत्ता हमें इस स्टेज पर डालना है। दो मिनट तक और फ्राई कर लेते हैं। तो दो मिनट मैंने और फ्राई कर लिया है तेज़पत्ता डालने के बाद, और आप देख सकते हैं प्याज का कलर थोड़ा सा और डार्क हो गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे मैरिनेट किया हुआ चिकन।
चिकन को अच्छे से प्याज के साथ मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पर चिकन को चार से पाँच मिनट तक फ्राई करेंगे। तो ऐसे चिकन को फ्राई कर देने से चिकन में जो थोड़ा बहुत स्मेल होता है वो पूरी तरह से ख़त्म भी हो जाता है और चिकन में एक बहुत ही बढ़िया सौंधा सौंधा सा फ्लेवर आ जाता है, जो चिकन पुलाव के टेस्ट को अलग ही लेवल पर ले जाता है। बहुत ही डिलीशियस बनकर तैयार होता है हमारा चिकन पुलाव। इसे फ्राई करते समय बीच बीच में ऐसे चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे, जिससे कि चिकन चारों तरफ अच्छे से फ्राई हो और नीचे से एक ही तरफ जले नहीं। तो चार से पाँच मिनट हो गए मुझे चिकन को फ्राई करते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, चिकन हमारा बढ़िया से फ्राई हो गया है। इस पर देखिए हल्का सा गोल्डन लेयर भी आ गया है, है ना। तो चिकन को हमें इतना ही फ्राई करना है, इसे ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जितना आपको तीखा पसंद हो, कम या ज़्यादा। आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। एक बड़े साइज़ के टमाटर को मैंने ऐसे पतले पतले लंबाई में स्लाइस करके लिया है। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर इसे ढक करके पाँच से सात मिनट तक पकाएंगे ताकि टमाटर और मसाले अच्छे से कुक हो जाएं और टमाटर का भी कच्चा फ्लेवर निकल जाए। तो पाँच से सात मिनट हो गए मुझे इसे मीडियम फ्लेम पर पकाते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, प्याज टमाटर गलकर एकदम सॉफ्ट हो गए हैं और चिकन भी देखिए हमारा फिफ्टी परसेंट तक कुक हो गया है और इसमें से बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगी है। तो बस अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम लो कर देंगे और लो फ्लेम पर चिकन को ढक करके बारह से पंद्रह मिनट तक पकाएंगे। तो बारह से पंद्रह मिनट हो गए मुझे चिकन को लो फ्लेम पर पकाते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, चिकन हमारा खूब अच्छे से कुक हो गया है। देख रहे हैं? तो इसमें पानी डालने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ती है। प्याज टमाटर के मॉइस्चर से ही चिकन हमारा खूब अच्छे से कुक हो जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे एक मुट्ठी कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया और अच्छे से मिला देंगे। हरा धनिया इसमें बहुत ही बढ़िया टेस्ट, फ्लेवर और खुशबू लेकर आता है, तो इसमें हरा धनिया ज़रूर से डालिएगा। तो यहाँ पे मैंने हरा धनिया को देखिए अच्छे से चिकन में मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें डाल देंगे चावल। तो चावलों को मैंने छान लिया है। पच्चीस मिनट मैंने चावलों को भिगा कर रखा था पानी में। चावलों को चिकन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे दो मिनट तक भून लेंगे ताकि मिर्च मसालों का फ्लेवर चावलों के अंदर भी अच्छे से चला जाए। तो मैंने चिकन को चावल डालने के पहले ही 95% तक कुक कर लिया है और पाँच परसेंट चिकन हमारा चावलों के साथ कुक होगा, तो इस चीज़ का यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। तो दो मिनट तक मैंने चावलों को चिकन और मसालों के साथ भून लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो जिस कप से हमने चावलों को मापा था उसी कप से हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो मैंने दो कप चावल लिया था तो इसमें चार कप पानी ऐड करेंगे, मतलब पानी हमें चावल से डबल ऐड करना है। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। नमक यहाँ पे चावलों के हिसाब से डालिएगा, क्योंकि हमने चिकन को मैरिनेट करते समय नमक का इस्तेमाल किया था चिकन के हिसाब से, तो इसलिए यहाँ पे चावलों के हिसाब से नमक डालिएगा। अच्छे से मिला लेंगे। गैस का फ्लेम हाई करके इसमें एक उबाल आने तक वेट करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, इसमें उबाल आ गया है। अब हम क्या करेंगे, इसे एक बार और अच्छे से ऐसे चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे और अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर इसे ढक करके पाँच मिनट तक पकाएंगे। तो यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम मीडियम कर दिया है। मीडियम फ्लेम पर इसे पहले पाँच मिनट तक पका लेते हैं, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ।
तो पाँच मिनट मैंने इसे मीडियम फ्लेम पर पका लिया है और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, चावल हमारे फिफ्टी परसेंट तक कुक हो गए हैं। तो इसे हल्के से एक बार मिक्स कर लेंगे। अब मैं आपको चावलों को तोड़ करके भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, देख रहे हैं, चावल हमारे फिफ्टी परसेंट तक कुक हो गए हैं और इसमें देखिए अभी थोड़ा सा पानी बचा हुआ है। तो अब हम क्या करेंगे, फिर से इसे ढक देंगे और इस टाइम गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर इसे ढक करके 12 से 15 मिनट तक पकाएंगे। तो इसमें जो थोड़ा सा पानी बचा हुआ है और इसके स्टीम से चावल हमारे 100 परसेंट तक कुक हो जाएंगे। तो 12 से 15 मिनट हो गए मुझे इसे लो फ्लेम पर पकाते हुए। और ये लीजिए friends, wow look at this friends, हमारी super duper delicious chicken pulao बन के रेडी है एकदम आसान तरीके से। और ये देखिए, देख रहे हैं चावल हमारे हंड्रेड परसेंट तक कुक हो गए हैं। तो बस अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और ऊपर से थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और ढक देंगे दो मिनट के लिए। हरा धनिया से बहुत ही बढ़िया खुशबू आता है पुलाव में। और इसे गर्मा गर्म सर्व करिए फ्रेंड्स, ये चिकन पुलाव आप सभी को बहुत पसंद आएगा। तो देखिए ना फ्रेंड्स, इसे बनाना कितना आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और चटपटा लगता है। अब मैं आपको चिकन तोड़ करके दिखा देती हूँ इसके अंदर का टेक्सचर। देखिए कितना सॉफ्ट, टेंडर और जूसी बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही गर्म है फ्रेंड्स, तो मेरा हाथ पूरी तरह से जलने लगा है। तो आप इस तरीके से बिल्कुल भी नहीं तोड़िएगा गरम गरम में। मुझे आपको दिखाना है तो मैं आपको तोड़ कर दिखा रही हूँ। अब कई सारे मेरे भाई बहन होंगे जिसके मन में सवाल ये उठ रहा होगा कि पुलाव और बिरयानी में क्या अंतर होता है। तो मैं आपको अंतर भी बता देती हूँ। पुलाव में मसालों का इस्तेमाल कम से कम किया जाता है और बिरयानी में ज़्यादा से ज़्यादा मसालों का यूज होता है। तो बस यही अंतर होता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई यूनिक और बहुत ही डिलीशियस रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.